हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे वीडियो में। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप अपने जो है WhatsApp एप्लीकेशन में जो स्टेटस लगाते हैं तो उसको अगर आप छुपाना चाहते हैं तो कैसे छुपा सकते हैं बहुत ही आसान तरीके से। तो दोस्तों, आपको करना क्या होगा, वीडियो को मेरा पूरा देखना होगा। बहुत ही आसान तरीके से आपको स्टेप बाय स्टेप बताएंगे हम। तो दोस्तों, मैं अनिल कुमार और आप देख रहे हैं अनिल टेक ज्ञान चैनल। तो दोस्त तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आपको जो है अपने WhatsApp की सेटिंग में जाना होगा। तो चलिए मैं WhatsApp की सेटिंग को खोलता हूं दोस्तों। तो आपको WhatsApp एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। जैसे ही WhatsApp एप्लीकेशन को आप ओपन करेंगे, WhatsApp खोलने के बाद दोस्तों यहाँ पे एक अपडेट का ऑप्शन है, तो आपको अपडेट वाले ऑप्शन पे आ जाना है। फिर यहाँ पे आपको थ्री डॉट दिखेगा, तो उसके बाद में यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा प्राइवेसी, स्टेटस प्राइवेसी का, तो आपको इस पर टच कर देना है। तो यहाँ पे दोस्तों तीन ऑप्शन दिख रहा है। फर्स्ट ऑप्शन है माई कॉन्टैक्ट। तो दोस्तों अगर मेरा my contact पे क्लिक है तो my contact में जितने भी आपके कॉन्टैक्ट होंगे वो सभी आपका WhatsApp देखेंगे। और दूसरा है दोस्तों my contact. तो दोस्तों इसमें जो है आप चूज़ कर सकते हैं कि किन किन लोगों को मुझे जो है नहीं दिखाना है WhatsApp और बाकी लोगों को दिखाना है। तो my contact के जस्ट सामने आपको ज़ीरो एक्सक्लूडेड का ऑप्शन है, तो इस पर आप टच करेंगे तो जिन लोगों को आप सेलेक्ट कर लेंगे दोस्तों वो लोग आपको स्टेटस नहीं देख पाएंगे। तो देखिए मैंने जो है एक दो मैंने चार लोगों का सेलेक्ट कर लिया है, तो ये लोग मेरा स्टेटस नहीं देखेंगे, बाकी मेरे कॉन्टैक्ट के सभी लोग स्टेटस देखेंगे। तो जैसे आप टिक वाले ऑप्शन पे करेंगे तो यहाँ आपको चार देख सकते हैं, काउंट हो चुका है। अब दोस्तों मेरा स्टेटस ये चार लोग नहीं देख पाएंगे, बाकी सभी लोग देखेंगे। तो उसके बाद में अगर आप इसको हटाना भी चाहते हैं तो यहाँ से आप टच करेंगे और इन इनको अनटिक कर देना है और फिर आपको यहाँ पे नीचे साइड में टिक वाले ऑप्शन पे आपको कर देना है, तो यहाँ से आपका हट जाएगा। और थर्ड ऑप्शन है दोस्तों आपका जो है third option only share with. तो दोस्तों आपको यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है जिन लोगों को आपको WhatsApp जो है दिखाना है उनको जो है सेलेक्ट कर लेना है, और जिन लोगों को नहीं दिखाना है उनको आपको नहीं सेलेक्ट करना है दोस्तों। तो दोस्तों ये स्टेप बाय स्टेप आप अगर पूरी तरीके से समझेंगे तभी आपको जो है जानकारी मिल पाएगी, स्किप करेंगे तो आपकी समझ में नहीं आएगा। तो ओनली शेयर, तो दोस्तों जिसको ओनली शेयर का मतलब होता है जिसे आप शेयर करेंगे वही आपका WhatsApp देख पाएगा, बाकी लोग WhatsApp नहीं देख पाएंगे। तो शेयर करने के लिए दोस्तों ओनली शेयर विथ के आगे आपको एक ग्रीन टिक का ऑप्शन दिख रहा है, तो इसको आपको करना क्या है कि इसी ग्रीन टिक वाले ऑप्शन पे आपको टच कर देना है। जैसे ही टच करेंगे तो यहाँ पे मैंने एक लोग को टिक किया है, तो जैसे ही मैंने यहाँ पे एक, दो, तीन, चार, अगर आप चाहते हैं तो एक साथ भी कर सकते हैं, अन्यथा यहाँ से आप अनटिक करके दो तीन लोगों को हटाना चाह रहे हैं कि मेरा स्टेटस ये आदमी ना देखे या ये बंदा ना देखे, मेरा दोस्त ये मेरा स्टेटस ना देखे, तो वहीं से आपको जो है सेलेक्ट कर लेना है। मैंने जो है पाँच लोगों को सिलेक्ट कर लिया है और जैसे ही टिक वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, यहाँ देख सकते हैं दोस्तों ओनली शेयर विथ में पाँच लोग जो है ऐड हो चुके हैं। अब ये मेरा जो है स्टेटस नहीं देख पाएंगे और बाकी लोग मेरा स्टेटस जो है तो दोस्तों ये ओनली जिन लोगों को मैंने यहाँ से सेलेक्ट किया है दोस्तों देख सकते हैं। तो दोस्तों थर्ड ऑप्शन है ओनली शेयर विथ मी, तो इस पे जिन लोगों को आप शेयर करेंगे वही आपका WhatsApp देख पाएंगे। तो दोस्तों ओनली शेयर विथ के आगे आपको जो है टच कर देना है। जैसे ही टच करेंगे यहाँ पे आपको जिन लोगों को सेलेक्ट कर लेना है, जैसे आप जिसको WhatsApp दिखाना चाहते हैं वही आपका WhatsApp देख पाएंगे, बाकी लोग WhatsApp नहीं देख पाएंगे। तो दोस्तों मैं तीन लोगों को यहाँ से टिक करता हूँ, उसके बाद में यहाँ पे क्लिक वाले ऑप्शन पे कर देना है। तो दोस्तों देख सकते हैं चार हो गया, मेरा एक पहले से ही था। तो दोस्तों अब ये थर्ड वाला ऑप्शन में आपको जो दिख रहा है चार लोग ऐड हुए हैं, तो यही चार लोग आपका WhatsApp देख पाएंगे, बाकी लोग आपका WhatsApp नहीं देख पाएंगे। कितने भी कॉन्टेक्ट हो उनको WhatsApp आपका नहीं दिखाई देगा। अगर आप ये हटाना चाहते हैं तो आपको इसी ऑप्शन पे जो है ओनली शेयर विथ के आगे आपको क्लिक कर देना है और इन लोगों को दोस्तों यहाँ से हटा देना है। तो हटाने के बाद दोस्तों जैसे ही जैसे मैं हटा देता हूँ, तो जैसे आप हटाएंगे तो ये लोग यहाँ से हट जाएंगे। दोस्तों देखिए मेरा नहीं हटा है, तो आपको यहाँ से सब लोगों को नहीं हटाना दोस्तों, एक लोग को आप क्लिक रखने देना है तभी आपको जो है यहाँ से हटेगा, नहीं तो हटना मुश्किल है, अभी अपडेट नहीं आया इसका। तो एक लोगों को आपको किसी को भी टच कर देना, उसके बाद में टिक वाले ऑप्शन पे करेंगे तो दोस्तों यहाँ से सभी लोगों का हट जाएगा और एक बंदा जो भी है उसको आप टिक करना ही करना होगा तभी यहाँ से हटेगा, अन्यथा जितने लोगों को ऐड करे रहेंगे फिर एक साथ सभी का नहीं हट पाएगा। एक लोगों को आपको रखना ही पड़ेगा ओनली शेयर विथ में, तभी आप सारा जिन लोगों को आपने शेयर किया था उन लोगों को हटा सकते हैं। तो देख सकते हैं दोस्तों मैंने एक लोगों को जो है शेयर किया है, बाकी लोग मेरा स्टेटस नहीं देखेंगे, केवल एक लोग ही देखेंगे। तो फ्रेंड आपको ये वीडियो कैसा लगा, अगर आप जानकारी नहीं समझ पाए हैं तो आप हमसे जो है कमेंट में पूछ सकते हैं, मैं आपको जो है फिर से स्टेप बाय स्टेप समझाऊंगा। लेकिन दोस्तों वीडियो पूरा देखेंगे तभी आपको जानकारी मिल पाएगी। तो दोस्तों आज का वीडियो दोस्तों आपको जानकारी कैसी लगी अपना कमेंट में राय दें।
तो दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा? अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। तो दोस्तों मैं ऐसे ही रिलेटेड वीडियो बनाता रहता हूं। अगर आपको कुछ, अगर आपको किसी टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो हमें कमेंट कर सकते हैं दोस्तों, मैं उस पर टॉपिक पे वीडियो ज़रूर बनाऊंगा दोस्तों। तो आज की वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए दोस्तों वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। नमस्कार दोस्तों।